हेलो फ्रेंज आज हम सीखने वाले हैं उनो उनो दुनिया भर में खेले जाने वाला सबसे पॉपुलर गेम है उनो काड़ गेम इंडिया, अमेरिका, कानेडा और आस्ट्रिला में काफी पॉपुलर है उनो गेम खेलने के लिए मिनमब दो प्लेयर चाहिए लेकिन जितने जादा प्लेयर होते हैं उत्ता जादा मज़ा आता है उन्हों की डाइक में टोटल 112 कार्ड होते हैं जो तीन तरह के होते हैं नमबर कार्ड, 0-9, एक्शन कार्ड और वाइल कार्ड बैसे वाइल और एक्शन कार्ड को हम स्पेशल कार्ड भी कहते हैं उन्हों कार्ड में चार तरह के कलर्स होते हैं रेड, येलो, ग्रीन, और ब्लू और हर करण के टोटल 25 कार्ड्स होते हैं। Objective उनों कार्ड में प्लेयर को जीतने के लिए अपने हाथ के सारे पत्ते खतम करने होते हैं। I mean, you have to finish all cards from your hand. आईए समझते हैं कार्ड ओप्शन्स को। सबसे पहला है skip card, अगर कोई प्लेयर ये कार्ड चलता है, तो उसके अगले next player की chance skip हो जाएगी और वो कोई भी पता fake नहीं पाएगा। सेकिन नमबर होता है reverse card, ये turn लेने की direction को उल्टा कर देता है, यानि अगर game clock wise direction में खेल रही है और किसी player ने reverse card डाला, तो उसके बाद game की direction anti clock wise हो जाएगी और वाइसे वर्साद। त्रीसरे नमबर पर है draw two card, इस card को खेलने पर next player को compulsory discard pile में से दो card उठा कर अपने पास रखने पड़ेंगे और उसका 10 भी skip हो जाएगा। उसके बाद आता है wild card, इस is the basic wild card, आप इस card को खेल कर अपने game का color change का सकते हैं, red, yellow, green ये blue, कोई भी। इसके बाद आता है wild draw four card, इस is the combination of wild and draw four card, ये सबसे strong card होता है, ये card जब भी आप खेलते हैं, तो आप color भी change कर सकते हैं, और साथ ही आपके अगले player को 4 card भी उठाने पड़ते हैं, और उसका 10 भी skip हो जाएगा। आईए समझते हैं gameplay को, game start करने के लिए उन्हों card की deck को shuffle करके हम सारे ही players को साथ साथ cards पाटेंगे, और बागी के बचे हुए card table के center में रखते हैंगे, ये जो center में रखे card हैं, इसे draw pile भी कहते हैं, draw pile में से सबसे जो first card top का है, उसको हम side में open करके रखेंगे, इसको discard pile कहते ह हैं, अब यहां matching के तीन options होते हैं, पहला card का color, जैसे की red, blue, yellow या green, for example, अगर आपके discard pile के top card का color red है, और आपके पास कोई भी red color का card है, तो आप उससे match करके अपना पता fake सकते हैं, second number पर आता है card का number, जैसे की 1, 2, 3, 4, for example, अगर आपके discard pile के top card का number 8 है, और आपके पास भी 8 number का कोई भी card है, तो आप उसे match कर सकते हैं, third number पर आता है type of the card, for example, अगर आपके पास कोई reverse card है, जैसे अगर आप वीडियो में देख रहे हैं, और discard pile का top card भी reverse card है, तो आप type of the card से match कर सकते हैं, आपका turn आने पर आपको matching card को discard करेंगे और open करेंगे card pile में सबसे उपर रख देंगे, सारे ही player one by one turn लेंगे और अपना card play करेंगे, match करेंगे based on the rules जो मैंने अभी आपको बताए, जब भी किसी player card done आई, अगर उसके पास कोई भी matching card नहीं है, तो उसको draw pile में से एक card उठा कर अपने पास रखना होगा, और अगर ये उठाया हुआ card, open रखी हुए card pile के top card से match करता है, जैसे number, color या pattern से, then player can play that card, और अगर ये card while card होता है, तो वो game का color भी change कर सकता है, जिसके हाथ के सारे card सबसे पहले खतम हो जाएंगे, वो player टीच जाएगा, I hope आपको game समझ आ रही है, अब समझते हैं सबसे important rule, that is called last card rule, जब भी card discard करने पर, अगर player के पास सिर्फ एक card बसता है, तो player को जोड से बोलना है, उनो, लेकिन अगर आप ये बोलने में देरी कर देते हैं, या भूल जाते हैं, और अगर किसी और player ने ये notice कर लिया, और पहले उनो बोल दिया, तो आपको draw pile में से दो card उठाने पड़े जिसके हाथ के सारे cards सबसे पहले खतम हो जाएंगे, वो player जीत जाएगा, I hope you like the video, ऐसे ही और interesting game सीखने के लिए हमारे चैनल को अभी subscribe करें, मिलते हैं एक और नई video series के साथ, तब तक के लिए keep playing उनो, take care, bye bye अम्री पिरा कोलियोस को इतना सब्यान टोगद होजी इविटा रिकॉर्ड हो रहा था निगोड़ा था, निगोड़ा था, होड़ा था होड़ा